हेलो गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स टुडे वी आर गुइंग टू स्टार यूनिट सिक्स पेद नमबर 53 तो सबसे पहला में यह पोयम जो है ट्रेन वो रीड करेंगे आप सबको पता ही है के ट्रेन कैसी होती है आप सबने जर्नी की ही होंगी ट्रेन में ठीक है हमको कही भी आना जाना हो कहीं पर जर्नी करने जाना हो तो हम फ्रेन में बैटके जाते हैं ठीक है तो यहां पे ट्रेन के रिलेटेड एक बहुत ही अच्छी पोयम दी है तो सबसे पहले हम पोयम करेंगे एंगए explain complete okay trains over the mountains over the plains over the rivers here come the trains caring for passengers carrying mail bringing their precious loads in without failing thousand of freight cars all rushing on through day and darkness to dust and down over the mountains over the plains, over the rivers, here come the trains. जहें से टिपती ने ये poem write की है. तो यहां पे fourth étяз है, first étяз में है over the mountains, over the plains, over the rivers, here come the trains. तो आप सबको पता ही है, कि हम जैसे train में बैठके जाते हैं, तो हम mountain मैं से train pass होती है, plains area में से जाती है, river किस से होके जाती है, तो यहां से सारी जगह से होके ट्रेन जाती है तो ट्रेन जो है वो कहां कहां से रन करती है तो माउंटेन यानि कि पहाडों से में पहाडों में से जाती है प्लेन यानि कि जो मेदानी लिया होता है वहां से भी निकलती है रीवर रीवर से भी पास होके निकलती है तो इन सारी ouv होती है आपको पता ही है ट्रेंज होते हूं कोई 1 दो पैसेंजर को एक दो लोगों को लेकी नहीं जाती ऊच्छाू होती है वह तो सबहोंने देखिके ट्रेंद के सारे यंजीन में ठीक है बहूत सारे लोग बैठे हुए होते हैं यानि की वहाँ पे बहुत सारे passengers होते हैं passengers यानि की यात्री, carrying mail mail यानि की वो संदेश देते हुए जाती है फिर जो train होती है वो बहुत सारा load अपने साथ लेके जाती है मतलब passenger तो होते हैं लेकिन अधर जो लोड होता है अदर सामान भी ट्रेन में बहुत सारा भरा हुआ होता है तो without fail यानि कि बिना बंध हुए वो continuously क्या करती रहती है ट्रेन चलती रहती है मतलब जिसको जहां जाना होता है वो time से पहुचा देती है थाउजन ओफ फ्राइट कार्स और रशिंगों फ्राइट कार यानि कि देखो यहां पर इस पिच्चर में दिखाया है यानि कि मालगार ठीक है यानि जो गूर्स ट्रेन आती है मालगारी उसमें पैसेंजर की ट्रेनी होती है तो पूरा सामान लेकर जाती है, वो उसे मालगाड़ी भोला जाती है जाता है, यानि कि Fright Car, ठीक है? तो 1000 of Fright Car on Rushingon, तो वो भी चलती रहती है, 1000, day and dark ने, through, dust and down तो day आपको पता है, जो train जो होती है, वो day and night दोनों टाइम में चलती रहती है, कभी train जो है, वो stop होती है तो डस का मतलब यहां पर morning है and down के यानि की night ठीक है तो रात यहां दिन हो day and night दोनों टाइम में train जो है वो continuously चलती रहती वो कभी बंद नहीं होती और जहां जिसको जाने है उसको time पर पहुचाती है और कहां कहां से निकल दी है train over the mountains, over the plains, over the rivers, here come the trends और वो mountain, plain area, river इन सारी जगल से पार होके train जो है वो पास होती है और निकलती है और हमको जहां पर भी जाना होता है train हमको समय से पहुचा देती है ठीक है तो यह poem एक बार अच्छे से read करना इसके hard word जो है वो next lecture में next video में send कर दूँगी ठीक है नेक्स जो lecture होंगा उसमें send करूँगी और next video में हम next exercise करेंगे यहां पर कुछ जो new word से वो देखेंगे mountains यानि की पहार, passengers यानि की यातरी, rivers यानि की नदिया, precious यानि की पीछे का ठीक है यानि की जो train जो है वो पीछे बहुत सारा load लेके चलती है उसके बारे में बात की है male यानि संदेश, plane यानि मिदान एरिया, dust यानि morning time and down यानि की night time ठीक है तो एक बार ही पोएम अच्छे से रीर करना, thank you so much